Hello everyone, good evening. कैसे हैं आप लोग? आप लोग अपना बहुत ख्याल रखिएगा क्योंकि आपको पता है कोविड इस समय बहुत तेज़ी से फैल रहा है और ऐसे में आपको अपना विशेष ध्यान रखना है, यानी कि घर से बाहर नहीं निकलना है। सबसे बड़ी सेफ्टी तो यही है। और जब भी निकलना है क्या करना है, मास्क लगाकर और हाथों को सैनिटाइज करते रहना है टाइम टाइम पे। खैर ये तो हो गई बातें कुछ जो ज़रूरी थी। अब देखते हैं आज हम क्या करने वाले हैं। आज हम करने वाले हैं William Wordsworth का एक पोएम जो कि छोटा है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन जो है वो एग्जाम में पूछे जाते हैं। और उस पोएम का नाम है the world is too much with us. क्या नाम है? The world is too much with us, इसका टाइटल है। ठीक है, इसके बारे में हम बात करेंगे। स्क्रीन पे देखिए, मैं इसको थोड़ा साइड कर देती हूँ ताकि आपको दिखाई दे आराम से। तो देखिए, इसके बारे में अगर बात करें तो ये जो पोएम है ये कंपोज हुई थी 1802 में। कब कंपोज हुई थी? 1802 में कंपोज हुई थी। और ये जो पब्लिश हुई थी फर्स्ट वो 1807 में। मैं लिख देती हूँ, एक सेकेंड, पेन ले आऊँ मैं इधर। हम्म, अभी लिख देती हूँ मैं। 1802 में आ, ये कंपोज हुई थी, ठीक है, और 1807 में ये पब्लिश हुई थी। ठीक, पोएम्स इन टू वॉल्यूम में, पोएम्स इन टू वॉल्यूम में ये क्या हुई थी, पब्लिश हुई थी 1807 में। ठीक है, ये फैक्ट आपको याद रखना है। और बात करें इसमें तो इसमें जो यूज़ हुआ है फिगर ऑफ स्पीच, वो इसमें यूज़ हुआ है सिमिली, मेटाफर, ऑक्सीमोरॉन और आपका एक यूज़ हुआ है पर्सोनिफिकेशन। कहाँ कहाँ पर यूज़ हुआ है, कैसे हुआ है, वो सारी चीज़ें हम बात करेंगे। बात कर लेते हैं इसके पैटर्न की। ये है एक चौदह लाइन की पोएम है, तो इसलिए ये क्या है, ये सोनेट है। और सोनेट जो है ये पेट्रार्कन सोनेट है। कौन सा है? पेट्रार्कन सोनेट है। ठीक, और पेट्रार्कन सोनेट क्या होता है, इवन सिर्फ पेट्रार्कन नहीं, हर एक सोनेट जो इंग्लिश सोनेट है या कर्टल सोनेट है, सभी सोनेट के बारे में आपको बताया गया है। ठीक है, आपको इस चैनल पे वीडियो बनाकर बहुत अच्छे से डिटेल में बताया गया है, तो अगर आप चाहें वहां जाकर प्लेलिस्ट में देख लीजिएगा, सब कुछ आपको पता चल जाएगा। फिलहाल ये जानिए इस पेट्रार्कन सोनेट में क्या होता है। ऑक्टेव, एट लाइन की लाइन जो होती है उसे ऑक्टेव बोलते हैं। उसके बाद फिर होता है सेस्टेट। ठीक है, तो ऑक्टेव और सेस्टेट में ये जो आपका the world is too much with us है, ये क्या है, uh, बटा हुआ है। ठीक, यानी आठ लाइन ऑक्टेव को बोलते हैं। यानी इसकी अगर हम बात करें पैटर्न की तो उसका यही पैटर्न है कि इसमें ऑक्टेव और सेस्टेट है। ठीक है, ऑक्टेव जो है उसकी राइम स्कीम क्या है वो मैं लिख देती हूँ यहाँ पर।
यही लिख दूं ए बी बी ए। अब आप मैच कर लीजिए मैंने जो लिखा है वो सही है या नहीं। देखिए सून क्या ये पावर से मैच कर रहा है? नहीं कर रहा है, क्योंकि सून और पावर बोलकर देखिए दोनों की राइमिंग अलग है, लेकिन सून और बून आप बोलेंगे तो देखिए आप इसकी राइमिंग स्कीम एक होगी, एक बोलने में लग रहा है, एक साउंड जो है वो निकल रहा है, तो क्या होगा, ये दोनों की राइम स्कीम एक हो जाएगी, यानी कि ए ए हो जाएगा। और पावर और आर की जो साउंड निकल रहा है वो एक जैसा निकल रहा है, तो इसलिए ये क्या हो जाएगा, बी बी हो जाएगा। तो इसकी राइम स्कीम हो जाएगी ए बी बी ए। फिर आगे देखिए सेम वही पैटर्न है, मून ए, फिर उसके बाद बी, फिर बी, फिर ए, ठीक है। यानी मैं इस तरह से आपको लिख दूँ, इस तरह से पूरा जगह मुझे मिल नहीं पा रहा है लिखने का। A B B A, A B B A, ठीक है, ये आपकी ऑक्टेव की हो गई। और फिर नीचे चलते हैं, नीचे हम देखेंगे, आ, मैं आपको मतलब पूरी लाइन वाइज लाइन बताती चलूंगी कि इसमें क्या राइम स्कीम यूज हुई है, ठीक। अगर बात करें हम इसके आ, जो सेस्टेट है उसकी राइम स्कीम के बारे में भी हम चर्चा करेंगे। तो चलिए अब बात कर लेते हैं पहले आ, इसकी आ, जो आ, अर्थ है उसके बारे में। तो देखिए, The world is too much with us, late and soon, getting and uh, getting and spending, we lay waste our powers. यहाँ तक देखते हैं, ठीक है। The world is too much with us, यानी ये जो संसार है ये हमारे लिए बहुत है। बहुत है मतलब क्या? बहुत है मतलब आ, कि ये संसार, ये जो प्राकृतिक संसार जो वर्ल्ड है इससे हम बिल्कुल दूर हैं, और ये जो भौतिकवादी यानी कि ये जो फिजिकल वर्ल्ड है इसके हम कितना करीब हैं, इसी के बारे में पूरी पोएम में आपसे चर्चा की गई है। इस पोएम, ये जो पोएम है पूरा उसी के बारे में है। William Wordsworth ने लिखा है कि हम कितना ज़्यादा खो चुके हैं इस मैटेरियलिस्टिक वर्ल्ड में, यानी कि इस फिजिकल वर्ल्ड में, और यही हमारे लिए सब कुछ हो गया है। हम बिल्कुल जिसे बोलते हैं नेचुरल चीज़ें, उसे बिल्कुल भूल गए हैं। और लेट एंड सून यानी पहले भी और बाद में भी, यानी लेट और सून हम क्या, the world is too much with us, यानी पहले भी और अब भी हमारे लिए ये जो वर्ड है वो बहुत रहा है, यानी बहुत कुछ है, हम उसे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं बजाय नेचुरल चीज़ों के, ठीक। गेटिंग एंड स्पेंडिंग, ये जो वर्ड फ्रेज आया हुआ है गेटिंग एंड स्पेंडिंग, इसका मतलब ये है कि खर्च करने में और कमाने में, यानी कि हम सुबह से लेकर शाम तक देखिए जब उठते हैं और अपनी दिनचर्या आप देखिए तो आप खुद को देखिए क्या करते हैं। आप बस यही कोशिश करते हैं कि आ, किस तरह से कमाया जाए, फिर उसको किन चीज़ों में खर्च करना है, ये करते हैं। तो पूरा जो वर्ड लगा हुआ है ये जो है वो किस चीज़ में लगा हुआ है, गेटिंग एंड स्पेंडिंग में, यानी कमाने और खाने में, कमाने और खर्च करने में लगा हुआ है। वी ले वेस्ट आवर पावर्स, और ये करके हम क्या कर रहे हैं, अपनी पावर्स को, जो हमारी पावर है उसको क्या कर रहे हैं, वेस्ट कर रहे हैं, यानी कि नष्ट कर रहे हैं। Little we see in nature that is our, हम इस ये नेचर में जो कुछ भी देखते हैं, जो थोड़ा हम देखते हैं वो क्या है, हमारा है। अब यहाँ पर थोड़े से बात इन्होंने क्यों कही, थोड़ा हम क्यों देखते हैं, क्योंकि हमारे पास समय ही नहीं है हम इस नेचुरल वर्ल्ड को देखें, इस प्रकृति के पास जाएं, उसकी जो ब्यूटी है उसको फील करें। तो हम क्या करते हैं, प्रकृति में बहुत थोड़ा देखते हैं, बहुत कम देखते हैं, यानी कि हम पूरा टाइम खाने कमाने में व्यस्त रहते हैं और इस फिजिकल वर्ल्ड में व्यस्त रहते हैं, लेकिन नेचर जो है वो हमारा है, ठीक है। आगे देखिए, we have given our heart away, हमने अपना जो दिल है, अपना हार्ट है वो दूर कर लिया है, अवे कर लिया है, किससे, ये जो नेचुरल वर्ल्ड है उससे, यानी नेचर से, प्रकृति से हमने अपने आप को दूर कर लिया है, अपने हृदय को दूर कर लिया है। इसीलिए हम प्रकृति में क्या देख पाते हैं, लिटिल देख पाते हैं, यानी प्रकृति में हम थोड़ा ही देख पाते हैं। क्यों? क्योंकि हमने अपने हृदय को दूर कर लिया है, ठीक। आगे देखिए, असॉर्डेड बून, सॉर्डेड मतलब जिसे बोले आप खराब या बेकार, बून मतलब होता है आशीर्वाद, ठीक। तो यानी ये एक खराब आशीर्वाद है। और आशीर्वाद मतलब ये जो वर्ड है ये किस लिए आया है, ये जो फ्रेंच इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन चल रहा था उस समय, उसी कॉन्टेस्ट में, यानी औद्योगिक क्रांति जो उस समय चल रही थी, नई नई मशीनें आ रही थी, मशीनीकरण खूब हो रहा था, यही मतलब इन्हीं सारी चीज़ों को देखकर WORDSWORTH ने कहा है कि ये क्या है, ये हमारे लिए आशीर्वाद तो है, लेकिन हम अपने आप को इन चीज़ों का इतना आदी बना लेते हैं कि ये हमारे लिए फिर क्या हो जाती हैं, बेकार हो जाती हैं और हमारी लत सी लग जाती है उन चीज़ों की, और हम क्या होते हैं, कमज़ोर होते चले जाते हैं। तो इसीलिए ये सॉर्डेड बून है। तो ये क्या है, यहाँ पर कौन सा फिगर ऑफ स्पीच यूज़ हुआ है, तो यहाँ पर ऑक्सीमोरॉन यूज़ हुआ है, ठीक है। इसको आप नोट कर लीजिएगा, सॉर्डेड बून जो है वो ऑक्सीमोरॉन है, ठीक है। आगे देखिए, आगे बढ़ते हैं। This sea that bears her bosom to the moon, ये जो सी है यानी ये जो समुद्र है, ये अपना जो वक्ष स्थल है यानी जो बूजम है वो बिल्कुल चंद्रमा तक ले जा रहा है। यानी जो समुद्र की लहरें उठती हैं वो इतनी ऊंची ऊंची उठती हैं, ऐसा लगता है मानो वो अपना जो हर बूजम यानी समुद्र के लिए कह रहा है, यहाँ पर पर्सोनिफाई किया गया है जो सी है उसको, यानी सी जो है वो अपने बूजम को समुद्र तक ले जाता है, यानी इतनी ऊंची ऊंची उसकी लहरें होती हैं। The winds that will be howling and all at all hour, ठीक है, ये लाइन से मुझे दिख नहीं रहा था, एट ऑल आवर्स यानी हॉलिंग मतलब जो हवा की आवाज़ होती है, सनसनाहट की आवाज़ होती है, उसके लिए ये वर्ड यूज़ हुआ है कि जो विंड चलती है उसकी जो ऑल आवर यानी हर समय जो विंड चलती है उसकी जो आवाज़ होती है वो। और एंड आर, एक सेकेंड ऊपर कर देती हूँ, हम्म, अभी ठीक है। And are up gathered now like sleeping flowers, और ये सब क्या हुए हैं, ये सब बिल्कुल स्लीपिंग फ्लावर्स की तरह शो गए हैं। लाइक यहाँ पर देखिए सिमली का यूज हुआ है, और ये एक तरह से जिसे बोलते हैं अब गैदर्ड क्या हुए हैं, ये बिल्कुल शांत हो गए हैं, यानी स्लीपिंग फ्लावर्स की तरह सो गए हैं। और कहीं ना कहीं ये चीज़ें हमारे लिए भी कही जा रही हैं, हमारे in the sense human beings के लिए भी कही जा रही है कि हम प्रकृति से इतना दूर हो गए हैं मानो कि जैसे सोता हुआ फ्लावर यानी स्लीपिंग फ्लावर। फिर देखिए for this for this for everything we are out of tune, यानी हर चीज़ के लिए, फॉर this इन चीज़ों के लिए, फॉर एवरीथिंग हर चीज़ के लिए, we are out of tune, हम बिल्कुल आउट ऑफ ट्यून हैं, यानी कि प्रकृति से बिल्कुल बाहर हैं, हम बिल्कुल आउट ऑफ ट्यून हैं, हमें बिल्कुल कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि कितनी uh, कितनी ब्यूटीफुल चीज़ें यहाँ इस पृथ्वी पर ईश्वर ने हमें दी हैं, उनसे हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, कोई मतलब नहीं है कि हम उन्हें जाकर इंजॉय करें। हम अपना टाइम कहाँ पर लगाते हैं, सिर्फ और सिर्फ गेटिंग एंड स्पेंडिंग में, ठीक। इट मूव्स अस नॉट. आगे है great God I rather be a pagan shucked in a creed out warm. अब पैगन, उन्होंने ये कहा, यहाँ तक देखिए आपका जो था ये ऑक्टेव था, ठीक। अब स्टार्ट होगा आपका सेस्टेट। सेस्टेट में आपको पता है कि मैंने आपको, अगर आपने मेरा सोनेट वाला वीडियो देखा होगा तो आपको पता होगा कि वहाँ पर मैंने आपको बताया है ऑक्टेव और सेस्टेट जो है, जब ऑक्टेव से सेस्टेट में आते हैं तो वोल्टा होता है, यानी अचानक परिवर्तन। अभी तक आप देखेंगे कि जो William Wordsworth हैं वो बात कर रहे हैं इन सारी परेशानियों से कि कितना दूर हो गया है इंसान प्रकृति से और फिजिकल वर्ल्ड में इतना खो गया है कि ये हमारे लिए एक सॉलिड बून बन चुका है। हाँ, और उसके बाद ये अचानक से बात करेंगे अपने बारे में कि मतलब मैं इन चीज़ों से कैसे बच सकता हूँ, इसके बारे में बात करेंगे, यानी अचानक से एकदम टॉपिक चेंज हो जाएगा। चेंज कैसे होगा देखिए, वो कह रहे हैं ग्रेट गॉड, हे ईश्वर, हे महान ईश्वर, आई मतलब मैं एक पैगन बन जाऊं, काश मैं एक पैगन बन जाऊं। पैगन वो होते हैं जो जिन्हें आप कह सकते हैं जो पुरानी मान्यताओं, जो धार्मिक मान्यताएं चल रही होती हैं उन्हें नहीं मानते हैं और कुछ अलग तरीके से चीज़ों को देखते हैं, उन्हें बोलते हैं पैगन। तो वही वो बोल रहे हैं कि मैं जो है इन धार्मिक पुरानी मान्यताओं को जो है वो ना मानूं और यानी कि मैं प्रकृति से जुड़ा हुआ रहूं, यानी मैं इन सारी चीज़ों को देख सकूं, ये मैं भी उसी वर्ड में कहीं ना खो जाऊं। तो हे ईश्वर, हे गॉड, काश मैं एक पैगन हो जाऊं। ठीक, आगे देखिए, so might I standing on this pleasantly, और पैगन होकर मैं क्या करूंगा, मैं इन सारी चीज़ों से अपने आप को अलग कर सकूंगा, मैं इस मैटरिस्टिक वर्ल्ड में नहीं खोऊंगा और अपने आप को uh, प्रकृति के नज़दीक ही रख पाऊंगा, जिससे क्या होगा कि मैं खड़ा हो पाऊंगा। I standing on this pleasantly, मतलब घास के मैदान में, इन खूबसूरत घास के मैदानों में खड़ा हो पाऊंगा, इनका आनंद ले पाऊंगा। आगे देखिए, एक सेकेंड, Have glimpses that would make me less forlorn, यानी ऐसा करने पर क्या होगा कि मैं जिसे कहते हैं बहुत कुछ खोने से बच जाऊंगा, यानी कि प्रकृति में जो सारी बेहतरीन चीज़ें हैं उन चीज़ों का मैं आनंद उठा पाऊंगा, उनसे प्रेरणा ले पाऊंगा। Have sights of Proteus rising from the sea, ये कौन है? प्रोटियस कौन है? ये सी ऑफ गॉड हैं, यानी समुद्र के देवता हैं। और ये जो ट्राइटन है ये भी मैथोलॉजिकल गॉड हैं। अब देखिए वो ये कह रहे हैं कि अगर मैं पैगन बन जाऊंगा तो मैं क्या करूंगा, मैं प्लीजेंटली में यानी खूबसूरत घास के मैदानों में एक आनंद की अनुभूति ले सकूंगा, वहाँ पर खड़ा हो सकूंगा, या और फिर मैं और मैं क्या कर पाऊंगा, और मैं समुद्र से उठते हुए, राइजिंग फ्रॉम द सी, ये लिखा है ना देखिए, राइजिंग फ्रॉम द सी, यानी समुद्र से उठते हुए मैं प्रोटियस को देख पाऊंगा, यानी गॉड ऑफ सी को क्या करूंगा, मैं उठते हुए देख पाऊंगा। और हियर, हियर या फिर मैं सुन पाऊंगा old Triton blows his wreathed horn, जब ये ट्राइटन अपना रेथ्ड हॉर्न बजाएगा तो मैं उसे क्या कर पाऊंगा, सुन पाऊंगा। ये हो गया पूरा लाइन टू लाइन आपका जो डिस्क्रिप्शन था, ठीक है। अब इसमें देखिए आपको कुछ चीज़ें याद रखनी है, जैसे कि आपको याद करना है क्या कि इसमें दो गॉड की बात हुई है, ठीक है, एक प्रोटियस, दूसरा है ट्राइटन, ठीक। तो प्रोटियस और ट्राइटन का नाम आपको याद रखना है, एग्जाम में पूछा जा सकता है कि ये लोग कौन हैं, तो ये सी ऑफ गॉड है, आपको ध्यान रखना है, यानी माइथोलॉजिकल गॉड है ये आप कह सकते हो, तो ये ध्यान रखना है। दूसरी चीज़ इस आ, आ, ये जो आपकी पोएम है इसमें क्या बात की गई है, तो इसमें बात की गई है कि मनुष्य कितना ज़्यादा जिसे बोलते हैं मैटेरियलिस्टिक होता जा रहा है, है ना। औद्योगिक क्रांति जो उस समय हो रही थी उसकी इन्होंने एक तरह से कहिए कि निंदा की है, ये कहा है कि वो ठीक नहीं है। वो ठीक इसलिए नहीं है क्योंकि वो आविष्कार हो रहा है इसलिए नहीं, हम अपने आप को इतना ज़्यादा उसका आदी बनाते जा रहे हैं इसलिए। आप सोचिए उस समय उस समय जब इन्होंने ये पोएम लिखी थी तब औद्योगिक क्रांति से इतना दुखी होकर उन्होंने इतनी मतलब पोएम लिख दी कि मनुष्य इतना दूर होता जा रहा है। आज के समय में अगर वर्ड्सवर्थ होते, William Wordsworth आज के समय में होते, तो आप जरा सोचिए कि वो, मुझे लगता है कितना बड़ा ये पोएम टिंटर्न एबे से भी ज़्यादा बड़ी होती, बहुत बड़ी होती, क्योंकि उनके पास लिखने के लिए इतना कुछ होता। आज तो हम हर एक व्यक्ति बिल्कुल सुबह से शाम तक आप देखो, चाहे मैं ही देखूँ, कोई भी हो, सबकी दिनचर्या ही स्टार्ट होती है आप बिना मोबाइल फ़ोन या बिना गैजेट्स के। आज तो आजकल तो देखिए मशीनें भी आ रही हैं, बर्तन धुलने की मशीन, कपड़े धुलने की मशीन, हर चीज़ है। तो एकदम से अपने आप को क्या है मशीनीकृत करते जा रहे हैं। सुबह से उठकर शाम तक की दिनचर्या बिल्कुल यंत्रवत चल रही है। सुबह से उठकर खाने कमाने, ऑफिस जाना, घर आना, खाना, फिर सोना, फिर मतलब ये एक यंत्रवत दिनचर्या चल रही है। हमारे पास समय ही नहीं है नेचर के पास जाने का, नेचर को एंजॉय करने का। तो यही चीज़ वो कह रहे हैं, ये इसमें ध्यान रखना है।
और इसमें आ, कौन कौन सा फिगर ऑफ स्पीच यूज हुआ है ये मैंने आपको बता दिया है। देख लेते हैं इसकी राइमिंग स्कीम की। तो एक सेकेंड, ये देखिए बी, यहाँ से देखेंगे सिस्टेट वाली, मैं पेन ले लेती हूँ। सी, यहाँ पर ये जो दिया हुआ है बी और ली, आप देख रहे होंगे एक जैसा है, तो यानी सी सी हो गया। आउटवॉर्न ये क्या है, एक नहीं है तो यानी डी हो गया। तो इसकी राइम स्कीम क्या हो गई, सी डी सी हो गई। ठीक, आगे बढ़ते हैं, आगे देखिए ये जो राइम स्कीम है कहाँ, हाँ इसकी देखिए, मैं पूरा मिटाकर आपको क्या देखना है उसको अंडरलाइन कर देती हूँ। फोरलॉर्न सी एन हॉर्न, इसको आपको देखना है, तो ये क्या है, ये हो जाएगा आपका डी, सी हो जाएगा सी और हॉर्न हो जाएगा डी। कैसे, आप देखिए, आप सोचेंगे कि गलत बता रही हूँ, क्यों, क्योंकि ऑक्टेव की आपने पढ़ी होगी rhyme scheme A B B A, A B B A, C D E C D E, आपने पढ़ा होगा, ठीक है, ये होती है, लेकिन कोई ज़रूरी नहीं है राइम स्कीम पोएम के हिसाब से सेट होनी होनी चाहिए। और यहाँ पर आप देखिए, ये जो ऊपर आपने देखा था बी और ली, ये सी बन रहा था, तो आगे आगे जो है वो भी सी जैसा राइम करना तो चाहिए। क्या फोर लॉर्न, आप खुद पढ़कर देखिए, क्या फोर लॉर्न बी और ली से राइम कर रहा है, तो नहीं कर रहा है ना, तो ऑब्वियसली ये डी होगा। लेकिन यहाँ पर सी जो है वो राइम कर रहा है ली से, ठीक है, तो वो क्या हो जाएगा आपका, इसीलिए बी और ली से राइम कर रहा है तो क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। तो इसकी राइम स्कीम मैं एक बार लिख दूं, पूरा आप नोट कर लीजिए। ये राइम स्कीम एग्जाम में पूछ सकती है, क्यों, क्योंकि थोड़ी सी डिफरेंट है, तो डिफरेंट चीज़ें एग्जाम में पूछी जाती हैं। A B B A C D C D C D, ये इसकी राइम स्कीम है और ये बिल्कुल करेक्ट है, इसको आप नोट कर लीजिए। फिगर ऑफ स्पीच मैंने बता ही दी, कंपोजिशन ईयर बता दिया, पब्लिशिंग ईयर बता दिया। एक बार थोड़े से मैं समरी फिर से बता देती हूँ, जस्ट मतलब दो तीन लाइन में जिस्ट उसका जिसे कहते हैं, उसमें आ, आपके जो William Wordsworth हैं वो ये कह रहे हैं कि हमने, हमारे लिए ये जो मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड है, ये जो संसार है, यही सब कुछ हो गया है, चाहे वो पहले चाहे अब की बात करें। आ, हम क्या कर रहे हैं, सिर्फ खाने और कमाने में व्यस्त हैं, पूरा टाइम उसी में अपना लगा रहे हैं, हम प्रकृति से बिल्कुल दूर हो चुके हैं, ठीक है, हम प्रकृति से बिल्कुल दूर हो चुके हैं और हम जो भी नेचर में देख रहे हैं, थोड़ा बहुत जो हम नेचर में देख रहे हैं वो हमारा है, थोड़ा बहुत वो उन्होंने ये लिटिल वर्ड का यूज़ क्यों किया है, क्योंकि उन्होंने अगली लाइन में बता दिया है कि we have given our hearts away, क्योंकि हमने अपना हृदय जो है वो दूर कर लिया है, इसीलिए हम नेचर में बहुत थोड़ा देख पाते हैं, लिटिल देख पाते हैं, लेकिन जो भी देखते हैं वो किसका है, वो हमारा ही है। और जो सी है वो क्या कर रहा है, वो मून से बिल्कुल जिसे कहते हैं मिलने के लिए या उसे देखने के लिए अपनी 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 लहरों को इतना ऊंचा ऊंचा कर रहा है, मानो कि अपने बूजम को एकदम मून तक ले जा रहा है। उसके बाद विंड्स जो है वो ऑल द टाइम सरसराहट से बह रही हैं, लेकिन ये सारी चीज़ें चाहे हम चाहे ये सब क्या हो गया है, बिल्कुल स्लीपिंग फ्लावर्स जैसे हो गए हैं, अपने आप को बिल्कुल दूर कर लिए हैं, एकदम आउट ऑफ ट्यून हो गए हैं। आउट ऑफ ट्यून का मतलब क्या है, अपने आप को वहाँ से बिल्कुल हटा लिया है हमने प्रकृति से। उसके बाद फिर वो कह रहे हैं कि काश मैं पैगन हो जाता, क्या काश मैं पैगन बन जाता, तो जब मैं पैगन बनता तो मैं क्या कर पाता, मैं प्लीजेंटली जो है उसका आनंद ले पाता, वहाँ से प्रेरणा ले पाता, वहाँ पर खड़ा हो सकता। और मैं जो प्रोटियस है यानी मैथोलॉजिकल गॉड है उसे सी से उठता हुआ, राइज करता हुआ देख पाता, और मैं ट्राइटन को जो है वो आ, उनका जो रेड हॉर्न है उसको बजाते हुए सुन पाता। ठीक, यानी मुझे तो बचा लो हे ईश्वर, वो कह रहे हैं हे ईश्वर मुझे तो बचा लो, मैं इस भौतिकवादी संसार से बच सकूं, मैं इन लोगों से अलग हो सकूं। तो आ, मैंने कोशिश की है अपने हिसाब से अपने शब्दों में बहुत सरल और बेहतरीन तरीके से समझाने की। कहीं कोई कन्फ्यूज़न हो तो ज़रूर कमेंट कीजिएगा, कोशिश करने का मतलब कोशिश करूँगी कि उसे क्लियर कर सकूँ। और वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और हाँ, मैंने आपसे कहा था ना कि टीजीटी जो है वो हम स्टार्ट करने वाले हैं, तो टीजीटी पे आपको विलियम शेक्सपियर की वीडियो मिलने जा रही है, पहली बायोग्राफी की। ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। <laughs> खैर इसलिए कह रही हूँ क्योंकि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लोगे और बेल आइकन हिट कर लोगे तो जो भी वीडियोस आपको आ, मैं डालूंगी उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी और आप आ, हम और आप एक फैमिली बन जाएंगे, इसीलिए बस कह रही हूँ। बाकी आपकी मर्ज़ी, सब्सक्राइब करो या ना करो। ठीक है, अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा और मन करे और लोगों को जोड़ने का अपने साथ हमारे साथ तो शेयर कर दीजिएगा। चलिए अपना ख्याल रखिए, वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care. ये जो सी है इसको थोड़ा सा मैस्कुलिन जेंडर में बोल दिया है, यानी ले जाता है अपने बुज़म को, तो ले नहीं जाता है, मतलब इसके लिए फेमिनिन जेंडर का यूज़ होगा, क्योंकि देखिए यहाँ पर उन्होंने बोला है this sea that bears her bosom, यानी कि जो सी है उसको स्त्रीलिंग की तरह यानी फीमेल की तरह यहाँ पर परसोनी किया परसोनीफाई किया गया है, यानी जो सी है वो अपने बैर करती है, बैर हर बुज़म, अब कहाँ पर, मून के सामने। ठीक है, यानी अपनी लहरों को इतना ऊंचा उठाती है मानो कि ऐसा लगता हो जैसे जो सी है वो क्या कर रही है, अपने बूज़म को मून तक ले जा रही है, यानी वक्षस्थल को क्या कर रही है वहाँ तक। तो यहाँ पर थोड़ा सा बस वही है, मैस्कुलिन फेमिनिन में थोड़ा सा हो गया था, क्योंकि हम लोगों के यहाँ देखिए मून को क्या बोलते हैं, फेमिनिन में मानते हैं ना, तो उसी वजह से, बाकी कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैंने सोचा आपको क्लियर कर दूँ, नहीं तो पता चला कमेंट आने लगेगा। हालांकि कोई नहीं, गलती से हो गया था मुझे। बाकी जो अर्थ है वो बिल्कुल सेम रहेगा, वहाँ कोई प्रॉब्लम नहीं है, बाकी सब कुछ बिल्कुल ठीक है। यहाँ पे आप थोड़ा देख लीजिएगा कि सी जो है, जो समुद्र है वो क्या है, वो यहाँ पर उन्होंने वुमेन की तरह यूज़ किया है, ठीक है, लेडी की तरह, ठीक, यानी जेंट्स के रूप में नहीं। तो इसको देख लीजिएगा, हर बोजम है। ओके, चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.